नमस्कार, मैं हूं गोहित कौशिक और स्वागत है आपका the Hind warrior news में। सोनीपत से एक दर्दनाक हादसा सामने आया जिसमें पानी में डूबने से दो बच्चों की मौत हो गई। आइए दिखाते हैं आपको हमारी ये रिपोर्ट। haryana के सोनीपत जिले में महलाना रोड के पास जलघर में डूबने से एक किशोर और एक बच्चे की मौत हो गई, लेकिन घटना की खबर police को नहीं दी गई। परिजनों ने मृतकों का अंतिम संस्कार भी कर दिया। ऐसे में मामला संदिग्ध लग रहा है और शिकायत मिलने पर ही police कुछ कर पाएगी। मिली जानकारी के अनुसार नितिन शर्मा जिसकी उम्र 16, नितिन जिसकी उम्र 12 और ऋतिक 10 साल महलाना रोड पर घूमने गए थे। जब वह काफ़ी देर तक वापस नहीं आए तो परिजन ने उन्हें तलाशना शुरू कर दिया। इसी दौरान परिजनों को सूचना मिली कि उपायुक्त कार्यालय के पास जलघर में तीन बच्चे डूब गए हैं। परिजन जब मौके पर पहुंचे तो ऋतिक बेहोशी की हालत में मिला। उसे लोगों ने बाहर निकाल लिया था। बाकी दोनों की तलाश जारी थी। कुछ ही देर में उनको भी बाहर निकाल लिया गया। परिजन दोनों को अस्पताल लेकर पहुंचे, जहां डॉक्टर ने प्राथमिक जांच में उन, उन्हें कटपैच जहां डॉक्टर ने प्राथमिक जांच में उन्हें मृतक घोषित कर दिया। घटना की सूचना police को नहीं दी गई है। ऋतिक ने होश में आने पर बताया कि पैर फिसलने से नितिन जलघर में गिर गया था। उसको बचाने के प्रयास में वे दोनों भी जलघर में गिर गए। बच्चे विजयनगर निवासी मुकेश और उसके घर में किराए पर रहने वाली रानी के परिवार से हैं। सेक्टर तेईस की चौकी प्रभारी कुलदीप सिंह ने कहा, जलघर में बच्चों के डूबने की जानकारी police के पास नहीं है। परिवार के लोगों ने police को सूचना नहीं दी है। कोई शिकायत करेगा तो उसके अनुसार कार्रवाई की जाएगी। ऐसी ही बड़ी तमाम खबरों के लिए हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें। हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।